मंगलवार शाम जब जयपुर में स्थित भाजपा कार्यालय से जैसे ही मुख्यमंत्री पद के लिए bhajan lal sharma के नाम का ऐलान किया गया, तब गांव में उनके माता-पिता की आंखों में खुशी के आंसू छलक उठे, क्योंकि उन्हें इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि उनका बेटा एक दिन राजस्थान का मुख्यमंत्री बनेगा। जैसे ही bhajan lal sharma को राजस्थान की कमान सौंपी गई, वैसे ही उनके अटारी गांव में उनके माता-पिता को बधाई देने के लिए सैकड़ों की भीड़ उनके घर पर पहुंच गई। भजनलाल के नाम की घोषणा होने के बाद उनके समर्थकों ने उनके घर के बाहर मिठाइयां बांटी और ढोल नगाड़े पर जमकर डांस किया। आज हम आपको bhajan lal sharma के बारे में बताएंगे और साथ ही उनके राजनीतिक जीवन के बारे में भी बताएंगे कि कैसे और कहां से उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की और कैसे सरपंच से लेकर सी एम बनने तक का सफर उन्होंने तय किया। bhajan lal sharma भरतपुर जिले के अटारी गांव के रहने वाले हैं। इनकी उम्र पचपन साल है। भजनलाल के पिता का नाम किशन स्वरूप है, जो एक किसान है, और मां का नाम गौतमी देवी है, जो घर के कामकाज देखती है। bhajan lal sharma के दो बेटे हैं। बड़ा बेटा जिसका नाम आशीष है, जो आर एस की तैयारी कर रहा है। दूसरे बेटे का नाम कुणाल है, जो डॉक्टर है। बता दें bhajan lal sharma की तीन छोटी बहनें भी है, जिनका नाम सत्तो, गुड्डो और रजनी है। bhajan lal sharma अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जयपुर के मालवीय नगर में एक अपार्टमेंट में रहते हैं और इनका पुश्तैनी मकान लखनऊपुर क्षेत्र के अटारी गांव में है और इसके अलावा इनका एक मकान भरतपुर स्थित राजेंद्र नगर में भी है, जहां उनका अक्सर आना जाना लगा रहता है। बता दें bhajan lal sharma पिछले पैंतीस साल से राजनीति में सक्रिय है। उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक उन्होंने भारतीय जनता युवा मोर्चा की जिम्मेदारी संभाली थी। उसके बाद साल दो हज़ार में वो अटारी गांव से सरपंच बने। फिर दो हज़ार दस से दो हज़ार पंद्रह के बीच वो पंचायत समिति अटारी से समिति के सदस्य रहे हैं। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सोलह तक उन्होंने प्रदेश उपाध्यक्ष का पद भी संभाला था। फिर दो हज़ार सोलह में उन्हें प्रदेश के महामंत्री का पद मिला। बता दें उन्नीस सौ बानवे में bhajan lal sharma राम जन्मभूमि आंदोलन में जेल भी गए थे। आपको बता दें भजनलाल के पिता उन्हें टीचर बनाना चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने भजनलाल को बी एड भी करवाई थी, लेकिन भजनलाल को शुरू से ही राजनीति में रुचि थी। भजनलाल ने सोशल वर्क के जरिए धीरे-धीरे अपनी पहचान बनाई और बाद में धीरे-धीरे लोगों के काम करवाने खुद जाते थे। भजनलाल ने पहली बार अटारी गांव से ही सरपंच का चुनाव जीता। बता दें भजनलाल दसवीं की पढ़ाई करने के लिए नदबई चले गए। इस दौरान वहां वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के संपर्क में आ गए थे। संपर्क में आने के कुछ दिन बाद उन्हें ए बी वी पी का अध्यक्ष बनाया गया। अपनी स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में भरतपुर की एस एम जे कॉलेज से बी ए किया था। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने राजस्थान यूनिवर्सिटी से राजनीति शास्त्र विषय में एम ए किया था।
एम ए करते समय भी लगातार भजनलाल युवा मोर्चा के नदबई मंडल अध्यक्ष से संपर्क में रहे, जिसकी वजह से उनकी एंट्री बीजेपी में हुई थी। इसके बाद वो पार्टी में लगातार तरक्की करते चले गए, जिसके बाद उन्होंने भाजपा में जिला मंत्री, जिला महामंत्री और जिला अध्यक्ष का पद भी संभाला। बाद में पार्टी ने उन्हें प्रदेश का महामंत्री भी बनाया था। तो ये थी bhajan lal sharma के राजनीतिक जीवन की कहानी जो हमने आपको बताई। जैसा कि हमने आपको बताया कि उनके पिता उन्हें टीचर बनाना चाहते थे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगली बार फिर मिलूंगी ऐसी ही एक दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।